नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड अपन सेमी सॉलिड व्हीकल। अभी तक हमने क्या क्या देखा, solid vehicle and liquid vehicle. अब नेक्स्ट देखते हैं अपन सेमी सॉलिड व्हीकल। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है फ्रेंड्स, क्योंकि टॉपिक मैं जहाँ तक कोशिश कर रही हूँ कि आप लोग को सभी को कवर करा सकूँ। ठीक है, मुझे जो लग रहा है कि इंपॉर्टेंट है और आप लोग को पता होना चाहिए, इस वजह से शायद वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाए, पर आप लोग वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, तभी आप लोग एक बार में पूरे फार्मेसी को रिवाइज़ कर पाएंगे फ्रेंड्स। ठीक है, तो चलिए देखते हैं सेमी सॉलिड व्हीकल कौन कौन से हैं इसमें। Vehicles that are in the semi solid state at the room temperature, paraffin hard. ठीक है, नेक्स्ट है सोर्स क्या है, ये पेट्रोलियम से लिया जाता है। It is a use in mainly in increase the consistency of ointment की कंसिस्टेंसी बढ़ाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, it is ingredient of paraffin ointment, simple ointment and wool alcohol ointment. उसके बाद नेक्स्ट है येलो सॉफ्ट पैराफिन। ठीक है, येलो सॉफ्ट पैराफिन ये किससे ऑब्टेन होता है? Petrolatum, yellow petrolatum, petroleum jelly, paraffin jelly, paraffinium molle flavum. ठीक है, इससे ये मेडिसिन प्रिपेयर की जाती है। येलो सॉफ्ट पैराफिन किस लिए यूज़ होता है? It is a used as a base for ointment का बेस बनाने के लिए। It is a highly occlusive and good emollient. ठीक है, मिक्स करने के लिए बहुत ही अच्छा वर्क करती है और ऑइंटमेंट का बेस बनाने में ये हेल्प करती है। उसी तरह देखते हैं white soft paraffin. This is a utility of white petroleum. It is a similar to yellow petroleum petrolatum, but it is often a preferred because of its freedom from colour. It is employed as a protective और base for ointment and creates a and form the basis for the burn dressing के लिए हेल्प करती है। ठीक है, वाइट इन कलर का रहता है और इसमें कोई कलर यूज़ नहीं होता है ऑइंटमेंट का बेस बनाने में। साथ ही साथ creates and form the basis for the burn dressing के लिए हेल्प करती है ये। ठीक है, उसके बाद देखते हैं अपन लिक्विड पैराफिन। ठीक है, इसका यूज़ किस लिए होता है? It is a use in the preparation of eye ointment के लिए लिक्विड पैराफिन का यूज़ होता है। देखते हैं अपन येलो बी वैक्स, सीरा फ्लेवा कहते हैं। ठीक है फ्रेंड, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है सीरा फ्लेवा किसे कहते हैं, तो येलो बी वैक्स को सीरा फ्लेवा कहते हैं। ये एक सेमी सॉलिड व्हीकल है। ठीक है, इसका सोर्स क्या है? वैक्स फ्रॉम हनी कॉम और the hive bee of Apis mellifica. ठीक है, it is a use in the preparation of creates and ointment and use for the hardening of soft ointment को हार्ड करने के लिए हेल्प करती है। अब उसके बाद देखते हैं वाइट बी वैक्स, इसको सीरा एल्बा कहते हैं वाइट बी वैक्स को, और इसे कहते हैं सीरा फ्लेवा येलो बी वैक्स को। तो इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। ठीक है, एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन ज़रूर बनते हैं क्योंकि क्वेश्चन कुछ भी घुमा के आप लोग से पूछा जा सकता है। वाइट बी वैक्स का यूज़ क्या है? It is a used as a component of creates and ointment. ठीक है, लेनोलिन क्या है? वूल फैट या एडिप लेनेने, ठीक है, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ये किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन पूछा भी गया है किसी एग्जाम में फ्रेंड्स, ठीक है, तो इसको आप लोग याद रखिएगा, लेने से याद याद रखिएगा आप लोग, तो लेनोनिन आएगा इसका। इस तरह से ट्रिक से आप लोग इसको याद कर सकते हैं। या वूल फैट किसे कहते हैं, तो एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन घुमा के पूछे जाते हैं। इसका सोर्स क्या है लेनोनिन क्या, from the wools of sheep या ओविस एरिस से इसको प्रिपेयर किया जाता है। It is a used as a base in the water absorbable ointment, increase the absorption of drug from the skin and and it is a used also an emollient की तरह इसका यूज़ भी किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अपन स्पर्मेसिटी, ठीक है, इसका क्या है, कैटेजियम एंड the sperma D बेलेना, ठीक है, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, ये किसे कहते हैं करके, ठीक है, मुझे याद आ रहा है किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसको याद रखिएगा आप लोग, स्पर्मेसिटी को कहा जाता है, या इस नाम से भी पूछा जा सकता है फ्रेंड, तो आप लोग ये सब नाम को अच्छे से याद रखिएगा कि किसे क्या कहते हैं। सोर्स क्या है, from the head and blubber of sperm whale, Physeter macrocephalus and bottle nosed whale hydro and hyper Hyperoodon rostratus, ठीक है।
स्पर्मेसिटी क्या है? It is a one of the solid fatty substance employed to give a consistency to creates an ointment.
ठीक है, तो इस स्पर्मेसिटी के बारे में थोड़ी सी नॉलेज ले लिए अपन। अब देखते हैं प्रिपेयर लार्ड, इसे क्या कहते हैं, एडिप्स लार्ड भी कहते हैं, ठीक है, तो इस नाम को भी आप लोग याद रखिएगा, प्रिपेयर लार्ड को एडिप्स लार्ड भी कहते हैं। सोर्स क्या है, purified water, purified internal fat known as the flared of the abdomen of hog, Sus scrofa और सूस डोमेस्टिका, ठीक है, तो ये सोर्स भी आप लोग याद रखिएगा। It is a use an ingredient in ointment, ointment में इंग्रेडिएंट की तरह काम लिया जाता है इसका। नेक्स्ट है फ्रेंड आइसिंग ग्लास, ठीक है, तो इसके भी आप लोग नाम को याद रख लीजिएगा, ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, कभी भी कुछ भी पूछ सकते हैं एग्जाम में। इसके सोर्स क्या है, collagen derive from the thin inner silver shiny layer of the air bladder of some fishes, particularly sturgeon Acipenser huso, ठीक है। It is important component of plaster के लिए आइसिंग ग्लास का उपयोग किया जाता है, ठीक है, प्लास्टर के लिए। नेक्स्ट है सॉफ्ट सोप, सोपोमोलिस, ठीक है। नेक्स्ट है फ्रेंड सॉफ्ट सोप, ठीक है, जिसको कि अपन सेपोमोलिस भी कहते हैं। सोर्स क्या है, इंटरेक्शन ऑफ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और sodium hydroxide with suitable vegetable oil और ऑयल्स और with fatty acid derived their form. Next है फ्रेंड सॉफ्ट सोप, जिसे कि अपन सेपोमोलिस भी कहते हैं। सोर्स क्या है, इंटरेक्शन ऑफ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और sodium hydroxide with a suitable vegetable oil और ऑयल्स और with fatty acid derived their form.
सॉफ्ट सोप का यूज़ क्या है? It is a use in a soap liniment की तरह इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं अपन हार्ड सोप, जिसे कि अपन सैपो डूरस, डूरस भी कहते हैं, ठीक है। सोर्स क्या है? It is a prepare from fats और oil with sodium hydroxide and it is a consist of the sodium salt of the fatty acid, ठीक है। इसको याद रखिएगा आप लोग। फैट्स और oil with the sodium hydroxide and it is a consist of the sodium salt of the fatty acid. Next है कर्ड सोप, इसको सैपो एनिमलिस के नाम से भी जाना जाता है। सोर्स क्या है? Soap made with the soda and purified animal fat consisting principally of stearin, ठीक है। It is a usually constituent of bar laundry soap की तरह इसका उपयोग किया जाता है। It is a component of opodeldoc, ठीक है। नेक्स्ट है starch, grain of maize, grain of wheat, tubers of potato और rice.
It is a component of glycerol of starch and it has a
Absorbent and demulcent in properties.
Friends glass mortar के बारे में, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट के बारे में जो कि हमारे फार्मेसी में यूज़ किए जाते हैं। तो हमने व्हीकल्स चैप्टर को भी कवर कर लिया है, सोर्स ऑफ होम्योपैथिक ड्रग्स को भी कवर कर लिया है, ठीक है। अपन नेक्स्ट देखते हैं हम इसमें इंस्ट्रूमेंट के बारे में। Glass mortar for the mercurial preparation on ointment के लिए इसका उपयोग किया जाता है। According to H P I the sieves are specified as a sieves number 6, 8 and 10, ठीक है। तो इसमें से भी क्वेश्चन बन सकते हैं, सीव्स कितने नंबर के हो सकते हैं, 6, 8 एंड 10, ठीक है। साथ ही साथ 22, 25, 30, 36, 44, 60, 85, 100 एंड 200। नेक्स्ट देखते हैं अपन, for the drying at every high temperature crucible made of silica is a used, ठीक है। अब देखते हैं डेसिकेटर के बारे में, ये क्या होता है। It, it is a use for the removing a moisture और dehydration of substance at moderate temperature. The air inside the desiccator is always kept dry by the placing a some drying agent like a fused calcium chloride और एंड कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। तो रिमूविंग ए मॉइस्चर के, के लिए अपन डेसिकेटर का उपयोग करते हैं एंड डिहाइड्रेशन ऑफ सब्सटेंस, ठीक है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं फ्रेंड्स, डिहाइड्रेशन के लिए किसका उपयोग करते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन हमेशा मैंने देखा है, तो इसके लिए अपन डेसिकेटर का उपयोग करते हैं, ठीक है। The air inside of the desiccator it is always kept dry by placing a some drying agent like a fused calcium chloride और कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड। नेक्स्ट देखते हैं अपन पाइक्नोमीटर, स्पेसिफिक ग्रेविटी बॉटल, ठीक है। It is a use for the determination of specific gravity and hydrometer. It is a used और rapid detection of specific gravity and relative density of liquid.
Next है friends alcoholometer. It is a use for the estimating the strength of alcohol. Next friend decantation, जिसे कि अपन हिंदी में निथारना भी कहते हैं। इससे पहले हमने क्या देखा था? डेसिकेटर, ठीक है। अब देखते हैं decantation. It is a process of slowly and carefully pouring out a liquid from one vessels to another without disturbing the sediments that have been accumulated at the bottom of the liquid. ठीक है, इसमें धीरे धीरे प्रोसेस के थ्रू एक व्हीकल से दूसरे वेसल्स में अपन लिक्विड को डालते हैं, सॉलिड को बिना डिस्टर्ब किए हुए। एक वेसल में लिक्विड के साथ साथ कोई सॉलिड चीज़ भी रखी हुई है तो अपन दूसरे वेसल्स में उस लिक्विड को ऐसे प्रोसेस के थ्रू धीरे धीरे डालते हैं जिससे कि सॉलिड नीचे बैठा रहे और वाटर या लिक्विड जो भी है वो दूसरे बर्तन में या वेसल्स में ट्रांसफ़र करते हैं अपन। इस प्रोसेस को अपन कहते हैं डिकेंटेशन। नेक्स्ट क्या है? Filtration. It is a physical process of separation of liquid from substance insoluble in that liquid with the help of filtrating a medium through the which only the liquid can pass but not the other substance insoluble in that liquid. ठीक है, ये भी एक फिल्ट्रेशन की प्रोसेस है। Separation of liquid from substance insoluble in that liquid with help of filtrating medium through the which only the liquid can pass but not other substance insoluble in that liquid. ठीक है, अब इवापोरेशन क्या है? It is a simple process of removing a liquid slowly from a solution. Distillation क्या है? It is a process of converting a liquid into gas and condensing the gas back into liquid. ठीक है, डिस्टिलेशन में क्या है? डायरेक्ट अपन लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करते हैं और फिर गैस को फिर से लिक्विड में कन्वर्ट करते हैं, तो इसको अपन डिस्टिलेशन कहते हैं। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन क्या है? It is a method use for the separating a mixture of several liquids of different boiling point as in the case of organic liquid. Sublimation क्या है? It is the process of distillation, distilling, distilling and solid of converting the solid into vapor and condensing the vapor back to solid. इस प्रोसेस में क्या होता है फ्रेंड्स, सब्लिमेशन में कि सॉलिड को अपन डायरेक्ट वेपर में कन्वर्ट करते हैं बिना लिक्विड में कन्वर्ट किए, और उसी तरह से फिर से वेपर को डायरेक्ट अपन सॉलिड में कन्वर्ट करते हैं बिना लिक्विड में कन्वर्ट किए। ठीक है, तो इस प्रोसेस को अपन सब्लिमेशन कहते हैं। तो ये सारे टॉपिक ये आप लोग अच्छे से समझ के याद कर लीजिएगा। समझ के याद करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी फ्रेंड्स, याद करने की कोशिश मत कीजिएगा, कोई भी टॉपिक है उसको समझिए तो याद ईजिली हो जाएगा आप लोग को। डेसिकेशन क्या है? It is a process of removing a water from substance at moderate temperature differing from excision, excision which means a removing the water from a substance at high temperature. ठीक है, प्रेसिपिटेशन क्या है? It is the process of separating a solid from its solution by aid of physical और केमिकल एक्शन।
Crystallization क्या है? It is the process of separating a substance in the form of possessing a definite geometric shape. Sifting क्या है? It is a process of separating a finer portion of communicated drugs from the coarser particles by use of sieves and there is a determining particle size. Important medicine के ड्रग स्ट्रेंथ देख लेते हैं क्योंकि एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन जरूर बनते हैं। Tincture and solution other than one by ten और one by hundred drug strength. Before आने का कितना है? One by one thousand. Cactus grandiflorus का है वन बाई ट्वेंटी, कॉस्टिकम का है वन बाई टू, क्लोरिनम का है वन बाई वन थाउजेंड, मॉस्कस का है वन बाई ट्वेंटी, फॉस्फोरस का one by six six seven, sulphur का है वन बाई फाइव थाउजेंड। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसको आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा सभी को, क्योंकि इसमें से एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनते हैं। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं मैसेरेशन क्या है। Maceration is the process of removing the active principles from a drug by allowing the latter to remain at room temperature in contact with the solvent for several days with frequent agitation. Gummy and mucilaginous substance with viscid juice. ठीक है, टाइम रिक्वायर्ड कितना रहता है? टू टू फोर वीक्स लगता है मैसेरेशन के लिए। ये एग्जाम में क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं फ्रेंड्स, मैसेरेशन के लिए कितने समय लगता है, कितने वीक लगता है, तो टू टू फोर वीक्स इसमें लगता है। नेक्स्ट देखते हैं परकोलेशन क्या है। It is a process of extracting the soluble constituent of drug and preparing the mother tincture by passage of solvent through the powder drug contained in a suitable vessels called the percolation for a definite period of time as per the direction of specified in pharmacopoeia. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं percolator is adopted for the extraction of dry vegetable and animal substance. Percolation used required 24 hour of extraction. In the preparation of liquid potency scales used are centesimal, decimal and 50 millesimal scale. ठीक है, चलिए नेक्स्ट जानते हैं अपन सेंटीसिमल स्केल के बारे में। This scale was introduced by Hahnemann in fifth edition of Organon of Medicine. ठीक है, fifth edition Organon of Medicine. ठीक है, इसको भी याद रखिएगा आप लोग, एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनते हैं। किसने इंट्रोड्यूस किया था, कौन से एडिशन में हुआ था, तो ये आप लोग याद रखिएगा। और कौन से एफोरिज्म में हुआ था, तो ये aphorism number 270 designated by the C और सी एच के द्वारा इसको डिनोट किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है डेसिमल स्केल, इसको किसने किया था? हियरिंग ने किया था, डॉक्टर कंस्टेंटाइन हियरिंग ने। तो इसको भी याद रखिएगा आप लोग। Philadelphia was the first who introduce the decimal scale, doctor Bessemer of Berlin in 1836 in Prices
Manner set for the principle their involvement involve the decimal potency is denoted by suffixing a X. ठीक है, सेंटीसिमल को सी या सी एस से और इसको एक्स और डी से इसको डिनोट किया जाता है। एक्स और D to the number indicating the potency ratio is the one by nine. ठीक है, और सेंटीसिमल का कितना रहता है, वन बाई नाइन्टी नाइन। इसको भी याद रख लीजिएगा आप लोग। और इसका रहता है वन बाई नाइन। नेक्स्ट देखते हैं अपन fifty millesimal potency. Fifty millesimal potency are based on the principle initiated by Hahnemann. It is based on the principle initiated by Hahnemann in his sixth edition of Organon of Medicine, aphorism 270. 50 millesimal potencies were termed by Doctor Perry Smith. ठीक है, इसका नाम किसने दिया था? डॉक्टर पेरी स्मिथ ने। ये क्वेश्चन एग्जाम में अक्सर बनते हैं कि कौन से एफोरिज्म में हुआ था, 270 में। ठीक है, और it is based on the principle initiated by doctor Hahnemann. तो ये सारे इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, एग्जाम इसमें से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। मिलीसिमल पोटेंसी कैसे प्रिपेयर की जाती है वो फिर कभी अपन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे फ्रेंड्स। अभी चलिए देखते हैं fifty millesimal potency are designated by zero by one, zero by two, zero by three से लेकर के ज़ीरो बाई थर्टी तक होता है। L M one, L M two, L M three से लेकर के एल एम थर्टी तक। उसी तरह से एल एम वन से लेकर के आगे की पोटेंसी, उसी तरह ज़ीरो वन से लेकर के ज़ीरो बाई वन से आगे की इसके पूरे रेंज तक इसको डिनोट किया जाता है। ड्रग स्ट्रेंथ देखते हैं अपन। Drug strength of zero by one potency is one by five into ten by ten. In a titration plumbum met pestle has to be use softly. And in making the first titration of mercury, graphites and plumbum double times is required.
आप लोग को Short में ही बताते जा रही हूँ फ्रेंड्स, जल्दी जल्दी, ताकि आप लोग के लिए सारे टॉपिक कवर हो सके। पूरा डिटेल में करेंगे तो बहुत ही लंबा हो जाएगा, आप लोग बोर भी हो जाएंगे पढ़ते पढ़ते, क्योंकि बहुत सारा है इसमें, पूरा थ्योरी बेस्ड है। सब मेडिसिन को कैसे बनाया जाता है, कौन सी पोटेंसी कैसी है, तो इतना डिटेल में जाएंगे तो अपने पास इतना टाइम नहीं है और ना ही और वीडियो भी काफ़ी लंबा हो जाएगा फ्रेंड्स। तो अपन जो इम्पोर्टेंट है उसी को देखते हैं अभी, ठीक है। नेक्स्ट कभी हम इसके बारे में पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। तो देखते हैं इसमें the term posology किसे कहेंगे, originating from the Greek word posos meaning है how much and logos meaning study और डिस्कोर्स, ठीक है। तो ये कौन सा है, ग्रीक वर्ड से लिया गया पोसोलॉजी। ये एग्जाम में पूछा जा सकता है फ्रेंड्स, इसको ध्यान रखिएगा आप लोग। पोसोज मीनिंग क्या होता है, how much, and logos meaning है स्टडी, ठीक है। मैक्सिमम डोज क्या है, it is a maximum और largest possible amount of medicine which can be taken at a time by adult, not harmful to human life. उसी तरह लीथल डोज या फैटल डोज एग्जाम में ये भी पूछा जाता है। It is also known as the toxicological और नारकोटिक डोज भी कहा जाता है। It is a such amount of dosage which can cause a death of the living being.
उसी तरह बूस्टर डोज क्या है? Subsequent dose given to enhance the action of initial dose को इनहेंस करने के लिए बूस्टर डोज दिया जाता है। जैसे कि अभी कोविड में बूस्टर डोज सभी को लग ही रहे होंगे, ठीक है, तो उसको अपन बूस्टर डोज कहेंगे। फ्रैक्शनल एंड रिफ्रैक्टिव डोज किसे कहेंगे? It is a fraction of the full dose which is to be taken at short interval.
देखते हैं अपन Physiological dose क्या है? Dose which is stimulate the normal physiology और function of the different organ और system of our body and the symptoms thus the appearing are known as the physiological symptom. अब चलिए देखते हैं प्रिस्क्रिप्शन, ठीक है, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, एग्जाम में इसमें से आते हैं question. Prescription derive from the Latin word, ठीक है, पोसोलॉजी क्या था? ग्रीक वर्ड था। प्रिस्क्रिप्शन क्या है? लैटिन वर्ड है, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है, सभी को अच्छे से याद कीजिएगा। मैंने किसी वीडियो में पूरे अच्छे से बताया भी है कि कौन से वर्ड को क्या कहा जाता है, कहाँ से लिया गया है, ठीक है, तो उसको आप लोग ज़रूर देखिएगा। अब देखते हैं prescription. It is a written document given by physician to dispenser for the preparation of required medication as well as the instruction about the mode of intake for a particular patient at particular time, ठीक है। तो इसके फोर पार्ट होते हैं फ्रेंड्स प्रिस्क्रिप्शन के, ये तो आप लोग को सभी को पता होगा। सबसे पहला होता है सुपरस्क्रिप्शन, फिर इंस्क्रिप्शन, फिर सबस्क्रिप्शन एंड लास्ट में सिग्नेचर होता है। तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट कौन सा होता है? इंस्क्रिप्शन का होता है। तो चलिए वन बाई वन अपन इसको जानते हैं, क्योंकि एग्जाम भी इसमें से पूछा जाता है फ्रेंड, ठीक है। तो सुपरस्क्रिप्शन क्या है, इसमें क्या क्या लेते हैं, पेशेंट का अपन नाम लिखते हैं, name of the patient, age, sex with address लिखते हैं, the word for से written before the name of the patient, symbol R X लिखते हैं। This sign was originally employed as a sign of Jupiter, it is now use an abbreviation for the Latin word receipt या रिसीव भी कहते हैं आर एक्स को। नेक्स्ट है inscription, name of the remedy, potency and its quality, nature and quantity of various vehicle. तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कौन सा होता है प्रिस्क्रिप्शन में? इंस्क्रिप्शन वाला। इसमें क्या क्या रहता है? नेम ऑफ द पोटेंसी, ठीक है, name of remedy, its potency and its quality, nature and quality of the various vehicle. उसके बाद देखते हैं अपन इंस्क्रिप्शन, सबस्क्रिप्शन में क्या रहता है।
सब इंस्क्रिप्शन में क्या रहता है? Instruction and direction for the dispenser, ठीक है। सबस्क्रिप्शन में रहता है instruction and direction for the dispenser. उसके बाद है सिग्नेचर। सिग्नेचर में क्या रहता है? Direction to the patient such as a mode of intake, medicine कैसे लेनी है, route of administration and the time of take intake of medicine, when to report, advice regarding diet and regimen and other instruction और कॉशन टू द पेशेंट, ठीक है। तो इसमें इतने सारे टॉपिक कवर होते हैं सिग्नेचर में, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके प्रिस्क्रिप्शन में। तो आप लोग चारों को अच्छे से पढ़ समझ के याद कीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन जरूर बनते हैं, ठीक है। Superscription, inscription, subscription and the signature, four part रहते हैं इसमें प्रिस्क्रिप्शन में।
अब देखते हैं फ्रेंड्स एब्रीवेशन के बारे में। इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बनाया फ्रेंड्स, तो आप लोग जा कर के उसको देख सकते हैं। उसमें मैंने बहुत सारे ऑलमोस्ट एब्रीवेशन को कवर किया है। चलिए फिर भी साथ में देख लेते हैं अपन, तो आप लोग का रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। एसी क्या है, बिफोर फूड, एड लिब है एट प्लेजर, एड अस एक्स्टर है for external use, A ad hib, ठीक है, A D H I B ad hib to be administered, B D का है twice a daily, B I D का है ट्वाइस इन ए डे, ठीक है, कैपिंड का है टू बी टेकन, कॉल्च एम्पल का है ए टेबल स्पून, कॉल्च मेट का है ए डेजर्ट स्पून फुल, कॉल्च प्रेप का है ए टी स्पून फुल, कॉलियर का है एन आई लोशन, कॉन्ट रैम का है कंटिन्यू द मेडिसिन, डाइप्ड एल्ट का है on the alternate day, DOS का है एट डोज, प्रिक का है फ्रिक्वेंटली, ग्रेन का है grain, get G double T का है ड्रॉप, एच डब एस एस का है to be taken at bed time, ठीक है, एम का है मिक्स एंड मैंने का है इन द मॉर्निंग, मीन का है अ मिनिमम, मिस्ड का है मिक्सचर, एन एम का है नाइट एंड मॉर्निंग, नॉक्ड का है एट नाइट, ओ डी का है एवरी डे, ओ एच का है एवरी आवर, ओम मैन का है एवरी मॉर्निंग, ओम नॉक्ड का है एवरी नाइट, पी ए का है to the affected part, P C का है after food, Q I D का है four times a day, S O S का है if necessary, T I D का है थ्राइस ए डेली, ट्रेट का है ट्राइचुरेट एंड वैकमैन का है on empty stomach. Pharmacognosy is the subject that deal with the route of administration of medicine, ठीक है। फार्माकोनॉमी किसे कहेंगे कहेंगे फार्माकोगोनोजी किसे कहेंगे, फार्माकोपैलेक्सी किसे कहेंगे, तो ये सारे टर्म्स है फ्रेंड, इसमें से एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनते हैं, तो आप लोग बस इतना ही याद रखिएगा, फार्माकोनॉमी है रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। वो किसे कहते हैं ये तो आप सभी लोग अच्छे से जानते होंगे जिस, ठीक है। इसको और भी नाम है, सेकेंड बेस्ट रेमेडी भी कहते हैं इसके। साथ ही साथ इसे phytum rubrum, nihilum, lactopen and peoples and S L भी कहते हैं। तो ये सारे नाम भी आप लोग याद रख लीजिए क्योंकि एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, होम्योपैथी फार्माकोडायनेमिक्स किसे कहेंगे? Is that the branch of homeopathic pharmacy that help us to acquire a knowledge about the dynamic action and effect of drug on healthy organism and constitute, constitute the fundamental aspect of homeopathic therapeutics, ठीक है। तो ये लाइन आप लोग याद रख लीजिएगा। It is a knowledge about the dynamic action and effect of drug on healthy organism and constitute the fundamental aspect of homeopathy therapeutics, ठीक है। मेन है dynamic action and effect of drug on healthy human being.
फार्माकोडायनेमिक्स का मतलब। तो इसको याद रखिएगा, फार्माकोनॉमी को याद रखिएगा आप लोग।
ये अपन देखते हैं in India drugs and cosmetic act 1940 controls quality of homeopathy medicine, ठीक है। इसके लिए ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 में बनाया गया था। The homeopathy pharmacopoeia laboratory H P L was established in 1975 under the ministry of health and family welfare, government of India as a quality monitoring apex body. Evolution of crude raw product of plant origin is carried out by the organoleptic evaluation, microscopic evaluation, physical evaluation, chemical evolution and biological evolution.
The drug and cosmetic rules कब आया था? 1945 में, ठीक है। The drug and cosmetic act 1940, 23 of 1940 and tenth April 1940। तो चलिए देखते हैं इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है। फोर थर्टी ए में क्या है? Import of new homeopathy medicine, ठीक है। एग्जाम में ये आजकल क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं फ्रेंड, तो ये सभी को आप लोग याद रखिएगा। सेल ऑफ होम्योपैथी मेडिसिन, इसको भी अपन आप ही देखेंगे। थर्टी टू ए में क्या है? Packing and labelling of homeopathy medicine, ठीक है। थर्टी ए ए में क्या था? Import of new homeopathy medicine. अब चलिए देखते हैं अपन सेल ऑफ होम्योपैथी मेडिसिन को। सेल ऑफ होम्योपैथी मेडिसिन में है sixty seven A, sixty seven B, sixty seven C में क्या है? Forms of licence to sell a drug. Sixty seven D में क्या है? Sale at more than one place. Sixty seven E क्या है? Duration of licence. Sixty seven E E है certificate of renewal. Sixty seven F condition to be a satisfied before a licence in the form of twenty C और form twenty D is a granted. Sixty seven G क्या है? Condition of licence. Sixty seven G G है additional information to the furnished by applicant for licence और licence to the licensee authority. Sixty seven H क्या है? Cancellation and suspension of licence, ठीक है। तो ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है सिक्सटी सेवन एच, ठीक है। बाकी भी सभी इंपॉर्टेंट है, लेकिन अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है sixty seven C, sixty seven D, sixty seven E, ठीक है। एफ के बारे में कई बार पूछा गया है, इसको भी याद रख लीजिएगा आप लोग। याद तो सभी कीजिएगा, लेकिन अक्सर एग्जाम में कुछ हैं जो कि अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है मैन्युफैक्चर फॉर सेल और for the distribution of homeopathy medicine. Six eighty five A में क्या है? Manufacture on more than one set of premises. And eighty five B में है application for licence to manufacture homeopathy medicine. Eighty five C में क्या है? Application to manufacture new homeopathy medicine. Eighty five E में है condition for the grant of renewal of a licence in the form of twenty five C. Eighty five E A inspection before grant of renewal of licence. उसी तरह एटी फाइव के सारे हैं, आप लोग देखते जाइए इसको, ठीक है। तो इसको आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा।
नेक्स्ट देखते हैं अपन lab, labelling and packing of homeopathy medicine.
Next friend इसमें
Labelling and packing of homeopathy medicine वो किसके अंतर्गत आता है? 106 ए में क्या है? Manner of labelling of homeopathy medicine. 106 में है बी में prohibition of quantity and percentage, ठीक है। उसी तरह 126 में है standard of ophthalmic preparation including a homeopathy ophthalmic preparation. Schedule A form, schedule F F, standard for ophthalmic preparation, ठीक है। तो ये सभी आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा। The drug and magic remedy act, the drug and magic remedy act कब आया था? 21 ऑफ 1954 एंड द रूल्स 1955 में आया था, ठीक है। उसी तरह मेडिसिनल एंड टॉयलेट प्रिपरेशन ये कब आया था? 1955 में। उसी तरह डेंजरस ड्रग एक्ट कब आया था? 1930 एंड रूल्स कब आया था? 1957 में।
नेक्स्ट अपन देखते हैं pharmacognosy. It is a science which deals with the history, source, cultivation, collection, preparation, distribution, identification, composition, purity, preservation and the commerce of crude drugs of vegetable and animal origin. ठीक है, तो ये फार्माकोगोनोजी के अंतर्गत आएगा।
नेक्स्ट देखते
देखते हैं फ्रेंड्स अपन important families and drugs. Composite family में कौन कौन सी मेडिसिन आती है? Arnica, chamomilla, senna, astrea, Artemisia vulgaris, Absinthium, millefolium, Eupatorium per and Taraxacum. ठीक है, उसी तरह रेननकुलेसी फैमिली में aconite, Helleborus, Clematis, Paeonia, Pulsatilla, Hydrastis, Staphysagria, Actaea racemosa and Ranunculus bulbus. Liliaceae family में Allium cepa, Allium sativa, Aloe, Colchicum, Convallaria, Sabadilla, Veratrum album. Solanaceae family में Belladonna, Hyoscyamus, Stramonium and Dulcamara. Loganiaceae family में Gelsemium, Nux vomica, Ignatia and Cucumis Physalia. Cucurbitaceae family में कोलोसिन, ब्रायोनिया एंड मेमेरोडिका। एनाकार्डिएसी में Anacardium and Rhus tox. Coniferae family में कौन कौन सी है? Abies nigra, Sabina, Thuja and Terebinthina. Rubiaceae family में सिंकोना, इपिकॉक एंड कॉफिया। अम्बेलिफेरिया में Conium, Cicuta and Phellodendron and Petroselinum. Next है gutta percha bottle is a use for the preservation of acid flour. Next friend, 1 grain powder is equal to 65 milligram, 1 M L equal to 17 drops. Recognised homeopathy pharmacopoeia कौन कौन सी है? Homeopathy pharmacopoeia recognised by drug and cosmetic act, उसमें सबसे पहला homeopathy pharmacopoeia of India, British homeopathy pharmacopoeia, Homeopathy pharmacopoeia of United State, German homeopathy pharmacopoeia and the French homeopathy pharmacopoeia is not recognized, but it has a valuable information on nosode and organotherapies. ठीक है, नोसोड एंड सार्कोड्स के बारे में वैल्यूबल इंफॉर्मेशन देती है फ्रेंच होम्योपैथी फार्माकोपिया, बट वो रिकॉग्नाइज नहीं है।
तो आज का
वीडियो यहीं पर एंड करती हूँ फ्रेंड्स। होप करती हूँ ये फार्मेसी के क्विक रिव्यू आप लोग के लिए एग्ज़ाम्स के लिए हेल्पफुल रहेंगे फ्रेंड्स। हो सकता है वीडियो काफ़ी लंबा हो गया होगा, लेकिन अपन ने फार्मेसी के ऑलमोस्ट सारे टॉपिक को कवर करने की कोशिश की है फ्रेंड, इसकी वजह से वीडियो हो सकता है काफ़ी लंबा हो गया हो। तो आप लोग इसको ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आप लोग एक बार में इसमें पूरे फार्मेसी को रिवाइज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स, और आपको एग्ज़ाम में हेल्प मिल सकेगी। और इसमें जहाँ तक हो सके मैं बहुत सारे टॉपिक को कवर करने की कोशिश की हूँ फ्रेंड्स। ठीक है, थ्योरी पर्पज़ से भी बहुत सारे टॉपिक थे जिनको मैं अभी इसमें शामिल नहीं की हूँ, ताकि वीडियो और आपके लोग के लिए लंबा ना हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो होप करती हूँ ये आप लोग के लिए हेल्पफुल रहेगा फ्रेंड्स। तो अगर आप मेरे साथ ऐसे जुड़े रहना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें फ्रेंड्स, ताकि आने वाले नेक्स्ट वीडियो के बारे में आप लोग को नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care, thank you and best of luck.